सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल को और दवाई इस घंटे को ताकि आपको में सके हमारे लेटिस वीडियो सबसे पहले अब आप कहेंगे क्यों हमने तो कितनी पर यह से करके चीट को रोक लिया और हम बड़े तमीज़दार दिखें पर अगर आपने ऐसा किया है और आप आज भी जिन्दा है तो मैं कहना चाहूँगे कि आप भागयवान है क्योंकि ऐसा करना आपके लिए कितना खतरना हो सकता है कि आप खुद भी नहीं जानते हूं में अब बताते हैं चीक आने पर आपके शरीर के अंदर की हवा की रफतार पताए कितनी होती है सौ मील प्रती घंटा और कई बार इससे भी ज्यादा होती है अब सोचिए कि इतनी तेज रफतार को आप रोकने की कोशिश करके कितनी भारी गलती करते हैं सर्दी खासी होना बहुत आम चीज है मौसम बदला नहीं कि नाक पनीली में सूस होने लगती है फिर चीकते चीकते जान आफ़त में आ जाती है सबके साथ यही होता है कहीं बार आप जब लोगों के बीच होते हैं तो नाक दबाकर मूँ दबाकर चीक को रोक लिते हैं ज्यादा तमीजदार बनने की कोशिश करते हैं ना अगर आपको भी ऐसा करने की आदत है तो मैं बता दूँ इसे छोड़ दीजे कहीं आपके साथ भी वैसा ना हो जाए जैसा एक 34 साल के आदमी के साथ हुआ उसे चीक आ रही थी इसे रोकने के लिए उसने नाक पकड़ी मूँ बंद किया और चीक को रोक लिया चीक को बाहर निकलने की जगाएं नहीं मिली इससे गले की पीछे और जोर पड़ा और वहाँ छेद हो गया चीक के फोर्स के कारण गले की नाजुक मा स्पेशियों में छेद हो गया जाहिर है उसे बहुत दर्द हुआ होगा ना कुछ बोल पा रहा था ना कुछ निगल पा रहा था फिर उसे अस्पताल ले गए वहाँ करीब एक हफते तक उसका इलाज हुआ डॉक्टर ट्यूब की मदद से उसके अंदर लीकोइट डाल रहे थे, खाना डाल रहे थे क्योंकि वो कुछ भी निगल नहीं पा रहा था मरीज की जांच से पता चला कि छीक रोकने के कारण उसके गले का पिछला हिस्सा जिसे डॉक्टर फैरिंग्स कहते हैं वो तूट गया था डॉक्टरों के मताबिक छीक के समय हमारी सांस की नली और सीने में हवा का बहुत तेज दवाब होता है फिर जब कोई नाक और मूफ बन करके छीक रोकने की कोशिश करता है तो एका एक प्रेशर और ज्यादा बढ़ जाता है शरीर के इस हिस्से में मास पेशियां वन वे टाइप की होती है क्योकि इनका काम बस हमारे खाए पिये को निगलने में मदद करना होता है ऐसे में जब हवा का दवाब बढ़ता है और उसे बाहर निकलने की जगा नहीं मिलती तो मास पेशियों में छेद होने का खत्रा पैदा हो जाता है तो नाक के छेद को ढखकर और मूँ बंद करकर छीक रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए इसे बहुत गंबीर दिक्कतें हो सकती है जैसे कि मैंने आपको बता दिया फेपड़ों के पास की जगा में हवा फस सकती है यहां तक कि दिमाग में खून ले जाने वाली नसें भी भट सकती है